Hyderabad Encounter को लेकर के देश में एक नई बहस छिड़ गई है। Encounter पर सवाल भी उठने लगे हैं। राजनीतिक पार्टियां भी Encounter पे सवाल उठा रही हैं तो सामाजिक कार्यकर्ता भी इसके विरोध में आगे आ गए हैं। मैं इस वक्त भोपाल में हूं, मेरे साथ दो सामाजिक कार्यकर्ता हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे कि क्या यह Encounter सही है। सबसे पहले बात करेंगे सामाजिक कार्यकर्ता सचिन जैन सर से। सर, स्वागत है वेब दुनिया में।
Thank you.
Sir, ये जो हैदराबाद में Encounter हुआ है, इसको आप किस नजरिए से देख रहे हैं?
देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जिस लड़की के साथ बलात्कार हुआ, अपने आप में वो एक सबसे गंभीर जो शुरुआत होती है, सबसे चुनौतीपूर्ण शुरुआत होती है, वो वहीं से होती है। भारत में जिस तरीके से महिलाओं और बच्चों के सुरक्षा को लेकर के जिस तरीके का नकारात्मक माहौल बना है, उसको लेकर के हमारा समाज, हमारा सामुदायिक संगठन और राजनीतिक दल और सरकारें ये उसके बारे में गंभीरता से विचार नहीं कर रहे हैं, वो उसके कारणों को नहीं समझने की कोशिश कर रहे हैं और उसके लिए किसी तरीके की पहल नहीं हो रही है। दूसरी बात यह है कि जिस तरीके का हमारा सामाजिक चरित्र बन रहा है, उसमें एक तरीके से हिंसा को स्वीकार्यता मिल रही है। एक तरफ हम बलात्कारों को और इस तरीके की हिंसा की जो प्रवृत्ति है उसको रोकने में नाकाम हो रहे हैं और उस नाकामी को छिपाने के लिए हम फांसी की सजा या फिर Encounter जैसे विकल्पों को बहुत ही सहजता से स्वीकार कर रहे हैं, उसको समारोह की तरह से, उसको उत्सव की तरह से उसको स्वीकार कर रहे हैं। हम ये छोटी सी बात नहीं समझ पा रहे हैं कि वास्तव में हमारा, हमारे समाज का जो चरित्र है वो बहुत हिंसक, बहुत ही बर्बर होता जा रहा है। ये दूसरी बात मुझे लगती है कि वो ये है। तीसरा जो बिंदु इसमें सबसे महत्वपूर्ण है वो ये है कि अपने आप में ये जो प्रक्रिया शुरू हुई है, इसमें रूल ऑफ लॉ या कानून के राज की कोई संभावना आगे हमको बचती हुई दिखाई नहीं देती है। जिस तरीके की घटनाएं, हिंसा की घटनाएं या बलात्कार की घटनाएं हो रही हैं, उनमें हम सब जानते हैं कि पंचानवे प्रतिशत मामलों में बलात्कार जो है वो परिचित व्यक्ति के द्वारा किया जाता है। हमारे यहाँ पर पैंसठ प्रतिशत लोग जो कोर्ट केसेस में जाते हैं बलात्कार के मामलों में, वो छूट जाते हैं, न्यायालय में पुलिस उस मामले में कार्रवाई ठीक से नहीं कर पाते हैं। और इसका परिणाम यह होता है कि एक तरीके की एक सकारात्मक माहौल बलात्कार के व्यवहार के प्रति बनता है। दूसरी बात हम ये है कि हम समाज के अंदर भी जिस तरीके की हिंसाएं करते हैं, परिवारों के अंदर जिस तरीके की हिंसाएं होती हैं, ये मनोवैज्ञानिक अध्ययन स्थापित कर चुके हैं कि जब बचपन में बच्चों के साथ लैंगिक उत्पीड़न, लैंगिक हिंसा होती है तो आगे चल करके वो बलात्कार करने की प्रवृत्ति के शिकार हो सकते हैं। इसका मतलब यह है कि बचपन में जब हम उनको सुरक्षा नहीं दे रहे हैं तो हम आगे संभावित बलात्कारी पैदा कर रहे हैं। इन विषयों के बारे में समाज बात नहीं करना चाहता है। हमारा समाज अपने परिवार में जब लड़कियों के साथ, बच्चियों के साथ बलात्कार होता है, उन मामलों को पुलिस में नहीं लेके जाते हैं। उसमें बच्चों को समझाया जाता है कि हमारे खानदान की बदनामी हो जाएगी, इसके बारे में किसी से कुछ मत बोलो। वहां पर ये पूरा का पूरा जो राष्ट्रवाद है, ये पूरी जो जो खुशी आज दिखाई जा रही है Encounter में, उस वक्त कहाँ जाती है? अगर ये Encounter में मरने वाले आपके परिवार के सदस्य होते तब आपको क्या महसूस होता? मेरा सिर्फ एक मानना है कि बलात्कार रोके जाने के लिए उसके बुनियादी कारणों को समझना जरूरी है, उसके ऊपर काम करना जरूरी है। और दूसरी बात यह है कि जब हम रूल ऑफ लॉ में हैं, जब हम एक संवैधानिक ताने बाने की बात करते हैं, हमारे यहाँ पर एक न्यायपालिका है, सक्षम न्यायपालिका है, तो मुझे लगता है कि उस स्थिति में इस बात पे ज्यादा ध्यान होना चाहिए कि इस तरीके की घटनाएं ना हो, जहां होती हैं वहां पर कानून और न्यायालय अपना काम तत्परता के साथ, सकारात्मकता के साथ, प्रभाव के साथ, परिणाम के साथ करे। उसी से हम एक बेहतर समाज बना सकते हैं। नहीं तो मैं एक बात बहुत साफ तौर पर कहना चाहता हूं कि भारत भी एक तरीके से जो दुनिया में जो दूसरे और बर्बर मुल्क हैं उस तरीके के व्यवहार को स्वीकार्यता देने की दिशा में आगे बढ़ रहा है और मुझे लगता है कि इससे ज्यादा दुखदाई स्थिति कुछ और नहीं हो सकती।
तो बहुत ही महत्वपूर्ण बात सचिन जैन सर कर रहे हैं कि रूल ऑफ लॉ पे सवाल उठ रहे हैं। मेरे साथ राकेश मालवीय जी भी, हम उनसे बातचीत करेंगे। सर, क्या रूल ऑफ लॉ?
ज़रूर, मुझे ऐसा लगता है कि आप एक समस्या का हल करने के लिए दूसरी समस्या पैदा नहीं कर सकते हैं। इस पूरे मामले में हम जहां पाते हैं जिस तरह का देश भर से रिएक्शन आ रहा है, उसमें हमें लगता है कि वो एक बहुत स्वाभाविक रिएक्शन इसलिए है क्योंकि हमारी न्याय व्यवस्था ने बहुत हमको लंबे समय से निराश किया हो, बहुत नहीं होते हैं जिस तरह का निर्भया का पूरा मामला है, जिस तरह से और भी मामले आए हैं, उसमें बहुत त्वरित बहुत लोग सड़कों पर आए, विरोध किया, उसके बाद भी वो एक अंजाम तक नहीं पहुंचा। इसलिए आज की घटना को देखते हुए हमें लगता है कि ये बहुत एक अच्छा हो गया है कि तुरंत उसको निपटा दिया गया, लेकिन ये वास्तव में निपटाया गया है, ये एक तरह का न्याय नहीं है। तो हम एक तो इस व्यवस्था को स्वीकार करने के लिए एक दूसरी बीमारी को अपने ऊपर ले रहे हैं, तो ये एक बहुत ही गड़बड़ तरीका है। दूसरी चीज़ लगती है कि हमको एक संविधान और कानून इस देश का जिस तरह का बहुत मेहनत करके और बनाया गया है जो कानून है, तो उसको दुरुस्त करने की ज़रूरत है, ना कि आप एक पैरेलल कोई व्यवस्था खड़ी कर लें। इसमें बहुत सारे सवाल हैं, जिस तरह का पूरा रात में उनको ले जाया गया, रिक्रिएशन किया गया और तरह तरह का सोशल मीडिया देश प्रतिक्रिया दे रहा है, वो एक त्वरित रूप से अच्छा लग सकता है, लेकिन यही चीज़ें जब और दूसरे रूप में सामने आने वाली हैं, इस घटना की नज़ीर जब दी जाएगी कि तो वो तो तुरंत हो गया है, तो इस तरह का नहीं है। तीसरी चीज़ है कि समाज किस तरह से सोच रहा है। बहुत आप देखेंगे कि ये तो ऐसे तो सांसद में भी हमारा इस बार का जो हमने संसद चुनी है उसमें 43% जो सांसद हैं उन्होंने खुद कहा है कि हम किसी ना किसी तरह के बलात्कार, किसी न किसी तरह के अपराधी हैं। तो वो 2009 में 30% था, फिर और 34% हुआ। इस बार तो हम और विकास करते हुए आगे बढ़ गए, अभी 43% सांसद जो है अपने को अपराधी साबित कर रहे हैं। तो किस तरह का हम संसद बन, संसद देश का एक प्रतिनिधि होती करती है, तो हम किस तरह का कर रहे हैं? उसमें भी क्या महिलाओं के साथ 19 सांसदों ने जो है महिलाओं के साथ अत्याचार किया है गंभीर रूप से। तीन सांसद जो हैं वो ऐसे चुने हैं जिन्होंने कहा कि हमने महिलाओं के साथ बलात्कार किए हैं, एक उनमें बीजेपी के हैं, एक उनमें कांग्रेस के हैं, एक दूसरी पार्टी के हैं। तो ये जो पूरा हम समाज बना रहे हैं, जिस तरह की बात हो रही है कि वो दरअसल एक एक फांसी की सजा, जैसे एक उसमें कहा गया कि बलात्कार का है तो उसको तुरंत दे दो, तो ये लंबे समय से हम ये केवल इस घटना में नहीं, बहुत लंबे समय से सरकार को, समाज को एक दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि जिस तरह से हम आगे जा रहे हैं, सारे अपराध के जो भी रिकॉर्ड हैं, आप बताते ही नहीं हैं कि अपराध की क्या स्थिति है। बहुत क्रोध हो के अभी एनसीआरबी का हमारा डेटा आया है। तो जब हम इन चीज़ों पर, इन मुद्दों पर विमर्श नहीं करेंगे, उसकी जड़ को नहीं समझेंगे कि ये आखिर बीमारी कहाँ से पैदा होती है, तो मुझे नहीं लगता कि फिर ऐसे ही त्वरित फरित इलाज तो होते रहेंगे, लेकिन उस इलाज का खामियाजा फिर हमें आगे चलकर और भी विभत्स घटनाओं के रूप में, विभत्स समाज के रूप में दिखाई देगा, ऐसा लग रहा है।
तो बीमारी का इलाज सर, ये बीमारी का इलाज क्यों नहीं हो पा रहा है? क्या हम कोर्ट सेक्टर पर जहां पर समस्या की जड़ है वहां पर ध्यान नहीं दे पा रहे हैं?
देखिए, सबसे बुनियादी चीज़ तो ये है कि जिस तरीके का समाज हम बनाना चाहते हैं उसके लिए बहुत कोशिशें करनी पड़ती हैं। और जो पूरी हमारी शिक्षा व्यवस्था है, जिस तरीके का हमारा जातिवादी माहौल है, जिस तरीके की उसके ऊपर पूंजीवादी और सांप्रदायिक स्वभाव उसके ऊपर एक नया मुलम्मा चढ़ा है, तो जिस तरीके का एक चरित्र समाज का बन रहा है, उस तरीके के चरित्र में उसको बनाए रखने के लिए और समाज को बनाए रखने के लिए आपको उसी तरीके से बच्चों की परवरिश भी करनी होती है। आपको उनको सांप्रदायिकता सिखानी पड़ती है। सांप्रदायिकता कोई जी, जीवन के जन्म के साथ नहीं सीखता है, जातिवाद जीवन के जन्म के साथ नहीं सीखता है, लैंगिक भेदभाव जीवन के जन्म के साथ नहीं सीखता है। तो कैसे ऐसा हो रहा है कि हमारे यहाँ पर इतनी हिंसा और इस तरीके की बर्बरता बढ़ रही है? इसका मतलब यह है कि हमारा समाज जो है बच्चों को बचपन से ही युवावस्था में, किशोरावस्था में लगातार इस तरीके का व्यवहार करना सिखा रहा है। हमारी शिक्षा व्यवस्था इस तरीके के चरित्र के विकास को रोक नहीं पा रही है। तो मुझे जो चीज समझ में आती है वो ये है कि हम जो स्कूल में सिखा रहे हैं कि भारत एक बड़ा महान देश है, विश्वगुरु बनने वाला है, भारत की बहुत विशाल संस्कृति रही है, सर्वधर्म संभाव रहा है, क्या परिवार में हम ये सिखाते हैं? हम अपने रिश्तेदारी में ये सिखाते हैं? हमारे अपने जो सामाजिक समारोह होते हैं उनमें हम ये सिखाते हैं? हमारा बहुत विरोधाभास है। संविधान कहता है जातिवाद नहीं होगा, समाज पूरी हिम्मत से, पूरी कोशिश के साथ जातिवाद को बनाए रखने की कोशिश करता है। संविधान कहता है सांप्रदायिकता नहीं होगी, समाज पूरी तन्मयता के साथ पूरे 24 घंटे आठों पहर कोशिश करता है कि किस तरीके से सांप्रदायिकता बनी रहे। हम एक बहुत गहरे विरोधाभास में हैं जिसमें समाज सांप्रदायिकता को बनाए रखना चाहता है, अशिक्षा को बनाए रखना चाहता है, बर्बरता को बनाए रखना चाहता है, भेदभाव को बनाए रखना चाहता है।
मुझे लगता है कि यही सबसे बड़ी चुनौती है कि ऐसे में जो आप नागरिक पैदा कर रहे हैं वो नागरिक में से कुछ लोग जो हैं वो बहुत बर्बर हो जाएंगे, इस तरीके की हरकतें करेंगे और हमारा जो बाकी का बचा हुआ समाज है उसके लिए फांसी की सजा की मांग करेगा, वो चौराहे पर उनको लटका करके मार देने की मांग करेगा, भीड़ के द्वारा मारे दिए जाने के विकल्प को स्वीकार करेगा। तो मुझे लग रहा है कि ये एक तरीके की बीमारी है, बहुत ही गंभीर बीमारी है और इस बीमारी को हम बहुत सकारात्मक रूप से समाज स्वीकार करने की प्रक्रिया में आगे बढ़ रहा है। यही सबसे बड़ी चुनौती है। हम उसके, हम एक बीमारी में हैं लेकिन हम उसके कारणों का विश्लेषण नहीं करना चाहते हैं। वो इसलिए नहीं करना चाहते हैं कि जैसे ही वो कारण खुलेंगे वो कारण वस्तुतः मेरे और आपके खिलाफ खड़े होंगे। वो मुझे और आपको अपराधी बताएंगे कि आपने हमारा ये चरित्र बनाया, आपने इन कारणों को पैदा किया है। हमारे पूरी व्यवस्था को, चाहे वो सिस्टम में, चाहे वो सरकारें हों, चाहे वो स्थानीय व्यवस्थाएं हों, चाहे वो परिवार हो, हम सब ने मिलकर के इसमें एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई है और इस चरित्र को पैदा करने की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। मुझे लगता है कि यही सबसे बड़ी चुनौती है। और हम चाहे वो बलात्कार हो, चाहे वो गैंगरेप हो, चाहे वो जिस तरीके की लैंगिक हिंसा हो रही है, भीड़ हिंसा हो रही है, मॉब लिंचिंग हो रही है, हम इनके कारणों के बारे में बात करने के लिए तैयार नहीं है। मुझे पता है कि मैं अगर इन बलात्कार के कारणों के बारे में बात करूंगा तो मेरे आसपास का समाज ही मेरे को मारने के लिए दौड़ता है। आज मैं बच्चों के हक के बारे में बात करता हूं, मेरा समाज ही मेरे को मारने के लिए दौड़ता है। तो इससे मुझे समझ में आता है कि ये समाज के चरित्र का हिस्सा बन रहा है, ये किसी एक व्यक्ति की समस्या नहीं है।
तो ये बीमारी का इलाज करने, करने की ज़रूरत है और बीमारी का इलाज जैसा आज दिखाई दिया है Encounter के रूप में जो सामने आया है वो नहीं है। भोपाल से वेब दुनिया के लिए विकास की रिपोर्ट।